हेलो दोस्तों, नमस्कार। smkc चैनल में मैं आप सब लोगों का दिल से बहुत बहुत स्वागत करता हूं। सो दोस्तों, ये वीडियो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, बहुत सारी चीज़ें आप लोगों को सीखने को मिलेगी। और जैसे कि पता है, मैं बहुत ही कुछ कम वीडियोस में ऐसा बोलता हूँ कि भाई वीडियो को आखिर तक देखना एंड बिना स्किप किए देखना। स्किप किए मतलब कुछ लोग आगे करेंगे, पीछे करेंगे, आगे करेंगे, पीछे करेंगे, शेयर का नाम देखने जाएंगे, पूरा लिंक बर्बाद कर देते हैं। और प्रॉब्लम क्या हो जाता है, बाद में उनको समझ में नहीं आता है कि बिजनेस में क्या हो रहा है करके, शेयर क्यों गिर रहा है, क्यों भाग रहा है करके, ठीक है। तो लर्निंग प्रॉपर रखोगे तो अर्निंग भी प्रॉपर होगी। तो चलिए ज़्यादा टाइम वेस्ट नहीं करते, स्टार्ट कर लेते हैं सबसे इंपॉर्टेंट खबर के साथ। तो देखिए, आपको पता ही है कि Taiwan में फ़िलहाल यहाँ पे क्या हो चुका है। सो, अगर हम लोग बात करें तो आपको बताना चाहूँगा कि Taiwan में बहुत बड़ा मैसिव हम लोग को भूकंप देखने को मिल चुका है, ठीक है। कोई आज की खबर नहीं है, ऑलरेडी हम लोग को एक खबर देखने को यहाँ पे मिल चुकी है। और इस भूकंप की अगर हम लोग बात करें, कोई छोटा मोटा भूकंप नहीं है, स्ट्रॉन्गेस्ट भूकंप हम लोग को देखने को मिल चुका है। लगभग 25 साल तक Taiwan ने इतना मतलब ज़बरदस्त भूकंप नहीं देखा था। तो डेफिनेटली जब भी इस प्रकार की चीज़ें होती है, भूकंप जैसी चीज़ें, तो बहुत सारे नुकसान भी यहाँ पे होते हैं, ठीक है। एंड अगर हम लोग देखिए, ये चैनल तो शेयर मार्केट से रिलेटेड है, तो हम लोग बातें तो इसी से रिलेटेड करेंगे। तो कंपनीज़ की बात करें, इंडस्ट्रीज़ की बात करें, बर्बाद हो जाती है कितनी सारी कंपनियां और इंडस्ट्रियाँ। बर्बाद मतलब पूरे जीरो नहीं हो जाते हैं, बट आप सोच कर देखिए कि अगर एक कंपनी है, ठीक है, अगर कोई बिजनेस कर रहा है, खिलौना बनाने वाली कंपनी अच्छा खासा कमाई करती है, भूकंप में बिल्डिंग ही कोलैप्स हो गई, बताओ अभी उसको वापस सेटअप करना है, ये करना है, वो करना है, कितना टाइम चला जाएगा। सो जब भी इस प्रकार की घटनाएं होती है, अर्थक्वेक जैसी चीज़ें हो जाती है, या फिर कोई भी नेचुरल कैलेमिटीज़ के चलते अगर चीज़ें हो जाती है, तो उस पर्टिकुलर जगह पे, उस पर्टिकुलर कंट्री में, स्टेट में, सिटी में जो जो कंपनियां रहती है, इंडस्ट्रीज़ रहती है, काफ़ी ज़्यादा वहाँ पे हम लोग को मॉनेटरी लॉस देखने को यहाँ पे मिल जाता है। और यही चीज़ें हम लोग को फिलहाल Taiwan में होते हुए देखने को मिल रहा है। एंड अगर Taiwan की अगर हम लोग बात करें दोस्तों, तो Taiwan की पहचान दुनिया में किस चीज़ के चलते है? semiconductor के चलते, ठीक है। मैं अगेन कह रहा हूँ, अगर आप जल्दबाजी करोगे तो बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट आपका मिस होने वाला है, ठीक है, because ये एक्चुअल में वीडियो semiconductor से रिलेटेड नहीं है, बट आपको पैटर्न पता होना चाहिए, इसलिए मैं इस फ्लो में यहाँ पे बातें कहता हूँ। सो semiconductor आप सभी लोगों को पता है, दुनिया में हार्ट अगर बोला जाए किसी अगर कंट्री को semiconductor से रिलेटेड, तो Taiwan ही है। एंड Taiwan की एक कंपनी आपको पता होगा tsmc, ठीक है, ये है उसका फुल फॉर्म। सो ये जो कंपनी है दोस्तों semiconductor में, इसका मार्केट शेयर 60% का है। जस्ट इमेजिन, ग्लोबल लेवल पे हम लोग बात करें 50% से ज़्यादा अकेली कंपनी, आप यहाँ पे अंदाज़ा लगा सकते हो कितना बड़ा semiconductor से रिलेटेड मार्केट शेयर कैप्चर करके बैठी हुई है। और जैसे ये भूकंप जैसी चीज़ें हम लोग को देखने को मिल चुकी है, इसमें भी अच्छा खासा एक दबाव हम लोग को चार्ट पैटर्न के ऊपर देखने को मिल रहा है। मैक्सिमम चार्ट पैटर्न तो भाई लेफ्ट टू राइट ऊपर ही देखने को मिलेगा, semiconductor का ही ज़माना चल रहा है, फ्यूचर ओरिएंटेड बिजनेस है। बट यहाँ पे प्रॉब्लम क्या हो चुका है दोस्तों कि ये जो कंपनी है जो semiconductor से रिलेटेड काम करती है, तो इस भूकंप के चलते अपने कुछ यूनिट्स की बात करें, प्लांट्स की बात करें, तो हॉल्ट होते हुए देखने को मिल रहा है, बिजनेस को थोड़ी देर के लिए रुकाते हुए देखने को मिल रहे हैं। एंड इस चीज़ के चलते हम अगेन कह सकते हैं ग्लोबल लेवल पे जो सप्लाई चेन रहता है, अगर हम लोग बात करें किस चीज़ का, semiconductor का chip का, वो वापस डिस्टर्ब यहाँ पे हो सकता है। एंड इस चीज़ के चलते अगर आप ये सोच रहे हो क्या इसका फ़ायदा अगर देखा गया तो क्या हमारा भारत देश उठा सकता है? Because semiconductor अगर देखा गया तो बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ है, इसका डिमांड बहुत हाई रहता है। एंड अगर इतना बड़ा सप्लाई करने वाली ही कंपनी की बात करें, जो यूनिट्स की प्लांट्स की बात कर रहे हैं कि वो थोड़ा हॉल्ट यहाँ पे ले रहे हैं, तो आउट ऑफ स्टॉक वापस वो दिक्कतें होने की चांसेस रहेंगे, तो क्या हमारा देश इसका फ़ायदा यहाँ पे उठा सकता है? अगर आप ये कल्पना यहाँ पे कर रहे हो तो इसका मैं सीधा सीधा एंड डायरेक्टली जवाब यहाँ पे देना चाहूँगा, नहीं, हम इसका फ़ायदा यहाँ पे नहीं उठा सकते। आप बोलोगे इसके पीछे का रीज़न क्या है? तो रीज़न बहुत ही सिंपल है दोस्तों, दो रीज़न देना चाहूँगा। सबसे पहले रीज़न की बात करें तो जो Taiwan के जो semiconductor हम लोग को देखने को मिल रहे हैं और हमारे इधर जो semiconductor का जो प्लान यहाँ पे चल रहा है वो टोटली डिफरेंट है। Taiwan के सेमीकंडक्टर्स बहुत ही एडवांस लेवल के हम लोग को देखने को मिल रहे हैं, ठीक है। ये एक पॉइंट देखने को मिला है, मतलब उस टाइप के semiconductor की डिमांड विश्व में बहुत हायर लेवल पे देखने को यहाँ पे मिल रहे हैं और हम जिस semiconductor से रिलेटेड काम कर रहे हैं वो इतने हायर लेवल के फिलहाल तो यहाँ पे नहीं है। तो चलिए ये एक पॉइंट हो गया। चलो मान भी लेते हैं हम लोग Taiwan जिस semiconductor से रिलेटेड काम कर रहा है, सप्लाई यहाँ पे करता है, अगर हम भी उसी में काम कर रहे होते तो भी हम क्या उसका फ़ायदा उठा सकते थे? तो उस सवाल का जवाब भी ना ही है। अभी ऐसा क्यों? क्योंकि दोस्तों अगर देखा गया तो Taiwan की अगर हम बात करें, सेकंड रीज़न बता रहा हूँ, वहाँ पे semiconductor से रिलेटेड सारी चीज़ें हो चुकी है, वही वो सप्लाई कर रहे हैं बना के। और अगर हम हमारी बात करें तो हम तो लिटरली हमारा तो मतलब स्टेप वन चल रहा है, हमने तो जस्ट अभी अभी ज़मीन यहाँ पे खरीदी है, वहाँ पे semiconductor का प्लांट लगाने का चीज़ें चल रहा है, ठीक है। ये तो मतलब आप ऐसा एग्जाम्पल पकड़ लो कि एक बगीचा है किसी का, ठीक है, एंड वहाँ पे हम लोगों को फल फ्रूट लगते हुए देखने को यहाँ पे मिल रहे हैं, ठीक है। एंड वहाँ पे अगर देखा गया तो बगीचा ए पकड़ लो और एक दूसरा है बगीचा बी। सो अभी यहाँ पे हम लोग को फायर लगते हुए देखने को मिल चुके हैं, तो ये अपना बिजनेस नहीं कर पा रहे हैं, तो क्या बी वाले बिजनेस कर पाएंगे? नहीं कर पाएंगे। क्यों? क्योंकि यहाँ पे पेड़ है ही नहीं। अभी तो हम लोग यहाँ पे क्या कर रहे हैं, मिट्टी डाल रहे हैं, ठीक है, अभी जाके बीज लगा रहे, वो भविष्य में पेड़ बनेगा और उस पेड़ के बाद उसके ऊपर फ्रूट्स आएंगे और फिर हम बेचेंगे, तब जाके फ़ायदा होगा। तो एकदम आसान भाषा में अगर मैं बात करूँ, हम बहुत ही इनिशियल स्टेज पे, अभी जाके सरकार ने अप्रूवल दिया। आप सभी लोगों को पता है semiconductor से रिलेटेड तीन प्लांट हमारे देश में लगने वाले हैं, ठीक है, उसमें टाटा एक बहुत बड़ा योगदान देने वाले हैं। सो हम बिल्कुल इनिशियल स्टेज पे है, अभी अभी स्टार्ट हुआ है। एंड वहाँ पे अगर हम बात करें तो भाई सब कुछ एडवांस में चल रहा है, बनाकर वो पूरे दुनिया को कैप्चर करके बैठे हुए हैं। सो ये एक बात हम लोग को पता है यहाँ पे होनी चाहिए। Then अगर हम लोग आ जाते हैं दोस्तों, तो क्या जो Taiwan में हम लोग को जो चीज़ें होती हुई देखने को यहाँ पे मिल रही है, ऑब्वियसली बोलते वक्त बहुत ही ख़राब लगता है कि वहाँ पे भूकंप हुआ है, उसका फ़ायदा हम लोगों को कैसे मिलेगा करके ज़बान कटने वाली जैसी बात होती है। बट क्या करें, सिखाना है तो बिजनेस ओरिएंटेड पॉइंट्स में आप लोगों को सिखा रहा हूँ, क्योंकि जैसे मैंने कहा कि वहाँ पे इस प्रकार का भूकंप देखने को मिल चुका है, तो कोई ना कोई बिजनेस, कोई ना कोई इंडस्ट्री डिस्टर्ब तो होगी होगी। क्या उसका बेनिफिट क्या हमारे देश में कोई किसी कंपनी को, इंडस्ट्री को मिलेगा? तो दोस्तों यस, इस सवाल का जवाब हाँ है, बट वो semiconductor नहीं है, उसका एक्सप्लेनेशन मैं ऑलरेडी दे चुका हूँ। तो उसका जवाब है वो सेक्टर है केमिकल सेक्टर। अभी केमिकल सेक्टर देखा गया तो भाई इतना बड़ा केमिकल सेक्टर है, क्योंकि मैंने जैसे कहा है कि केमिकल ये एक ऐसा कंपाउंड है, एक ऐसा कंपोनेंट है, हर चीज़ में इस्तेमाल होता है। टेक्सटाइल में इस्तेमाल होगा, रबर में इस्तेमाल होगा, फूड में इस्तेमाल होगा, ठीक है, डिटर्जेंट में इस्तेमाल होगा, फार्मा इंडस्ट्री, दवाई में इस्तेमाल होगा, हर जगह पे, हर जगह पे केमिकल का इस्तेमाल होता है। बट उसका कंपोनेंट, उसका जो कंपाउंड होता है वो अलग-अलग होता है, ठीक है। खाने वाला, ये मैं बहुत बार बोल चुका हूँ कि खाने वाला केमिकल आपको टेक्सटाइल में नहीं डालते हुए देखने को मिलेगा और टेक्सटाइल वाला खाने में नहीं, ठीक है, वरना मर जाओगे। सो ये चीज़ हम लोग को देखने को यहाँ पे मिल जाती है। सो एक बहुत ही इंपॉर्टेंट कंपाउंड हम लोग को केमिकल का देखने को यहाँ पे मिल जाता है। एंड दोस्तों वो है एसेटोनाइट्राइल की अगर हम बात करें तो, तो एसेटोनाइट्राइल ये वो केमिकल है दोस्तों जहाँ पे हम कह सकते हैं कि Taiwan एक बहुत बड़ा प्लेयर है। china की बात करें, Taiwan की बात करें, हमारा भारत देश की भी बात करें, हम भी बहुत अच्छे खासे इसमें प्लेयर है। बट हाँ, china एंड Taiwan इसमें बहुत ही अच्छा खासा हम लोग को बिजनेस करते हुए देखने को यहाँ पे मिल जाता है। एंड वहाँ पे जो अभी भूकंप होते हुए देखने को मिला है, इस चीज़ के चलते एसेटोनाइट्राइल की अगर हम लोग बात करें दोस्तों तो Taiwan के ओर से हम लोग को आउटकम अभी कम आते हुए देखने को यहाँ पे मिलने वाला है। और ये जो केमिकल कंपाउंड रहता है इसका डिमांड बहुत ही हायर लेवल का देखने को यहाँ पे मिल जाता है। सो china एंड Taiwan की ओर से हमारे देश को इस चीज़ के चलते काफ़ी तकलीफ हुई थी। मतलब देखिए, ये जो केमिकल कंपाउंड हम लोग को देखने को मिल रहा है ना, हमारे देश में मान लीजिए, ऐसे ही बोल रहा हूँ रफली, सौ रुपये पे बेचा जाता है, जस्ट एग्जाम्पल। बट Taiwan और china यहाँ पे क्या करते थे, हमारे देश में ही ये चीज़ सत्तर में बेचते थे। अभी बताओ क्या करना पड़ेगा, तो हमारे भी देश के वाले कंपनीज को सौ पे नहीं सत्तर पे ही बेचना पड़ रहा है, तो मार्जिन्स नीचे आ गए, ठीक है। तो ये दिक्कत देखने को मिल रही थी। तो अभी Taiwan में हम लोग को एक जो भूकंप होते हुए देखने को मिल रहा है, इस चीज़ के चलते एसिटोनाइट्राइल से रिलेटेड जो उनका आउटकम हम लोग को देखने को मिलता था वो अभी कम होते हुए देखने को यहाँ पे मिलने वाला है। एंड इस चीज़ के चलते अभी हमारे भारत देश में जो कंपनियाँ हैं, इस चीज़ के चलते यहाँ पे काम करने वाली कंपनियाँ वो डेफिनेटली अच्छा खासा कमाई यहाँ पे कर सकती है। मतलब अभी क्या हो जाएगा कि डिमांड तो हमेशा हायर लेवल पे ही रहता है, बट अभी सप्लाई कुछ हद तक कम होते हुए देखने को मिल जाएगा। तो चलिए, हमारे भारत देश वाली कंपनी क्या करेगी, कुछ ना कुछ तो दाम यहाँ पे बढ़ा देगी, एंड डिमांड है तो भाई आपको तो पे करना ही पड़ेगा। तो डेफिनेटली यहाँ पे हम कह सकते हैं दोस्तों कि लगभग दो कंपनियां हैं, इनको इस चीज़ का अच्छा खासा फ़ायदा यहाँ पे मिल सकता है। सो वो दो कंपनियां कौन सी है, तो पहली कंपनी है दोस्तों alkyl amines. Yes, amines chemicals and limited, आप सभी लोगों को पता है, उसमें alkyl amines बहुत बड़ा नाम देखने को मिल जाता है। पिछले अगर देखा गया पाँच साल में अच्छे रिटर्न्स दिए, साढ़े पाँच सौ परसेंट के रिटर्न है, बट उसके बाद आप देख सकते हो लगातार गिरावट देखने को मिल जाती है। ये हर किसी स्टॉक में होता ही है, ठीक है। Stage one, stage two, stage three, जो जितना तेज़ भागेगा वो उतना नीचे भी अच्छी तरीके से उसकी भी पिटाई यहाँ पे हो ही जाती है। सो alkyl amines की अगर हम लोग बात करें दोस्तों तो इसको बहुत ज़बरदस्त बेनिफिट यहाँ पे मिल जाएगा। एंड इसी चीज़ के चलते आज के दिन आप देख सकते हो सवा नौ परसेंट की अच्छी तेज़ी भी देखने को यहाँ पे मिल चुके हैं। प्लस उसी के साथ साथ एक और अच्छी खबर इनको यहाँ पे मिलते हुए देखने को मिल रही है कि इनके बाकी के भी जो हम लोग को केमिकल से रिलेटेड ये जो काम करते हुए देखने को मिल जाते हैं, मिथाइल की बात करें, इथाइल की बात करें, तो उसके भी दाम कंपनीज ने यहाँ पे क्या कर दिए, बढ़ा दिए। मतलब मार्केट्स में हम लोग को बढ़ते हुए देखने को मिल चुके हैं। सो उसका भी फायदा, दाम बढ़ना मतलब क्या भाई, पहले चीज़ सौ में बेचते थे, अभी एक सौ बीस में बेचेंगे, एक सौ पचास में बेचेंगे, ऑटोमेटिकली रेवेन्यू जंप करते हुए देखने को मिलेगा। रेवेन्यू बढ़ेगा, प्रॉफिट बढ़ेगा, मार्जिन्स बढ़ेंगे, अर्निंग्स बढ़ेगा, तो शेयर प्राइस भी बढ़ेगा। ये बेसिक गणित हम लोग को देखने को मिल जाता है। तो alkyl amines को इसका बहुत अच्छा खासा फायदा मिलेगा। अभी आप बहुत सारे लोग भी ये सवाल पूछते हैं, हमें ये कैसे पता चल जाता है, तो कंपनी के मैनेजमेंट ने ही इससे रिलेटेड बात बोल के रखी हुई थी कि इनके शेयर में गिरावट क्यों हो रही है, इनके बिजनेस में दिक्कत क्यों हो रही करके, ठीक है। शेयर प्राइस गिरना मतलब भाई कोई स्कैम या फिर फ्रॉड नहीं होता है। अगर आपको इंटर मतलब गिरावट के पीछे का रीज़न पता होना चाहिए, वो रीज़न कंपनी ने खुद एनुअल रिपोर्ट में कहा था। सो चलिए वीडियो बड़ी हो सकती है बट वो भी मैं एनुअल रिपोर्ट ओपन कर लेता हूँ। ये देखिए आउटलुक की अगर हम लोग बात करें तो alkyl amines के मैनेजमेंट ने ये बात बोलकर यहाँ पे रखी हुई थी। जैसे कि आप देख सकते हो उन्होंने कहा था कि हमारे जो कस्टमर है एग्रोकेमिकल्स में एंड फार्मा इंडस्ट्री में देखने को मिल जाता है। वैसे ये जो केमिकल की हम लोग यहाँ पे बात कर रहे हैं, ठीक है, एसिटोनाइट्राइल की अगर हम लोग बात करें वो हम लोगों को फार्मास्यूटिकल्स में ही ज़्यादा इस्तेमाल होते हुए देखने को यहाँ पे मिल जाता है। एंड फार्मा सेगमेंट भी आपको पता ही है कि कैसा नीचे यहाँ पे चल रहा है, तो इस चीज़ के चलते भी डिमांड हम लोग को कम देखने को यहाँ पे मिल रही है, तो और भी पिटाई यहाँ पे हो रही है। एंड उसी के साथ साथ उन्होंने ये बात भी यहाँ पे बोलकर रखी हुई थी, किस चीज़ के चलते कि आप यहाँ पे देख सकते हो, उन्होंने यहाँ पे साफ साफ यहाँ पे बताया था कि जो सबसे बड़ा प्रॉब्लम यहाँ पे है कि जो china है एंड Taiwan है वो यहाँ पे क्या करते हैं, इस चीज़ को सस्ते में यहाँ पे बनाते हैं एंड उसी के साथ साथ हमारे देश में इसको सस्ते दाम में यहाँ पे बेचते भी हैं। इसी चीज़ के चलते जो इंपोर्ट भी किया जाता है एसिटोनाइट्राइल का, वो भी लोअर लेवल पे प्राइस पे होते हुए देखने को मिल रहा है। और ये लगातार ऐसे ही कंटिन्यू रहा तो इस चीज़ के चलते क्या हो जाएगा, हमारे मार्जिन के ऊपर प्रेशर बना रहेगा। तो ये पॉइंट उन्होंने ऑलरेडी अपने एनुअल रिपोर्ट में बोलकर यहाँ पे रखा हुआ था। तो इसी चीज़ के चलते उनको बार बार दिक्कत हो रही है, मार्जिन्स के ऊपर प्रेशर देखने को यहाँ पे मिल रहा है। हालांकि उन्होंने आखिर में ये भी कहा कि केमिकल इंडस्ट्री ग्लोबल लेवल पे काफ़ी बड़ी है, तो ये कोई परमानेंट प्रॉब्लम यहाँ पे नहीं रहेगी, टेम्पररी प्रॉब्लम रहेगी, तो कमबैक भी यहाँ पे ज़रूर हो सकता है करके। तो बताने का मकसद क्या कि alkyl amines ने बोल के रखा हुआ था कि क्या दिक्कत हो रही है करके, तो ये डबल दिक्कत थी कि फार्मा इंडस्ट्री से भी स्लो डाउन देखने को मिल रहा था एंड प्लस ऊपर से china एंड Taiwan भी यहाँ पे लगातार सस्ते दाम के ऊपर जो चीज़ें यहाँ पे चल रही थी, तो इनको बार बार परेशानी हो रही थी। तो चलिए इस भूकंप के चलते इन कंपनीज को बेनिफिट मिलते हुए देखने को यहाँ पे मिल रहा है। तो alkyl amines कोई ख़राब कंपनी तो है नहीं, गिरावट इज इक्वल टू ख़राब अगर ये फॉर्मूला लग गया तो शेयर मार्केट ही छोड़ना पड़ेगा। ग्यारह हज़ार करोड़ का मार्केट कैप मतलब है तो एक मिड कैप कंपनी, तो वॉलेटिलिटी झेलनी आनी चाहिए। जो वॉलेटिलिटी नहीं झेल सकता वो तो परेशान हो जाएगा। शेयर होल्डिंग पैटर्न देखेंगे, 72% प्रमोटर है, बाकी पब्लिक है, इंस्टीट्यूशन ज़्यादा इसमें हम लोग को देखने को यहाँ पे नहीं मिलते। बैलेंस शीट वाइज भी देखा गया तो रिजर्व्स भी देखोगे 300, 500, 700, 900, 1100 करोड़ की रिजर्व है। कर्जे की बात करें तो डेढ़ सौ पर सौ करोड़ का कर्जा था, फिर 79, फिर 47, फिर 21, अभी जीरो नज़र यहाँ पे आ रहा है। शॉर्ट टर्म की बात करें तो 85 का कर्जा फिलहाल तो देखने को मिल रहा है and cash and cash equivalent की बात करें तो अठारह सीआर का कैश देखने को मिल रहा है। सो डेफिनेटली alkyl amines आप इस कंपनी को चाहो तो स्टडी कर सकते हो। अगेन कह रहा हूँ बिगिनर लेवल का वो स्टॉक नहीं है, काफ़ी वॉलेटाइल रहता है। सेकंड कंपनी जिसको इसका फायदा मिलेगा आपको पता चल ही गया होगा किसकी बात होने वाली है, balaji amines. Yes, balaji amines की भी बात करेंगे तो सेम ये भी कंपनी वैसी ही आप देख सकते हो, stage one, stage two, stage three, जो अभी अभी alkyl amines से रिलेटेड बातें बोली है सेम चीज़ें कॉपी पेस्ट है इनके लिए भी, ठीक है। इनके भी बैलेंस शीट देखोगे आपको अच्छा ही नजर यहाँ पे आ जाएगा। पाँच सौ, छः सौ, आठ सौ, ग्यारह सौ, तेरह सौ करोड़ के रिजर्व से। लॉन्ग टर्म बोरिंग जीरो है, शॉर्ट टर्म बोरिंग भी जीरो है, चलिए अच्छी बात है। And cash and cash equivalent डेढ़ सौ करोड़ का कैश देखने को यहाँ पे मिल रहा है। सो इनका भी सेम ही बिजनेस आप लोगों को देखने को मिल जाएगा। मिथाइल अमाइंस की बात करें, एथाइल अमाइंस की बात करें, इसके दाम अभी हम लोग को बढ़ते हुए देखने को मिल चुके हैं। दो कंसेक्यूटिव मंथली अगर बात करें तो, तो आने वाले समय में आप एक्सपेक्ट कर सकते हैं रेवेन्यू में थोड़ी बहुत बढ़ोतरी हो सकती है। एक स्मॉल मिड साइज की ये भी कंपनी देखने को मिल जाती है, तो जोरदार वॉलेटिलिटी यहाँ पे रहती है। Share holding pattern 50% plus promoter है, बाकी पब्लिक के पास ही यहाँ पे भी इंस्टीट्यूशंस कम ही नज़र यहाँ पे आ जाते हैं। तो एक्सट्रीमली रिस्की कैटेगरीज में ये कंपनी आती है। अगेन कह रहा हूँ ये कंपनियाँ खराब नहीं है, बट इनके बिजनेस तो भाई बिजनेस बोला तो कभी तेज़ी भी आएगी कभी मंदी भी आएगी, तो वो झेलना यहाँ पे आना चाहिए। जैसे मैंने बहुत बार कहा है कि गिरावट के पीछे का रीज़न जिसको पता चल गया, जो वो उसको बर्दाश्त कर पाया, वो मार्केट में टिक गया। सो ये दोनों कंपनीज अगर आप देखोगे बिल्कुल सेम ही चलते हुए देखने को मिल जाती है। इनके चार्ट पैटर्न भी देखिए एकदम बिल्कुल ही प्रॉपरली चलते हुए देखने को मिल जाते हैं। अच्छा, अगर हम लोग एसीटोनाइट्राइट की अगर हम लोग यहाँ पे बात करें, जो केमिकल हम लोग को देखने को मिले, जो कि Taiwan की ओर से यहाँ पे बनकर यहाँ पे आता था, china की ओर से भी हम लोग को चीज़ें यहाँ पे आते, आते हुए देखने को मिलती थी। इसमें अगर मास्टर अगर कोई है वो है alkyl amines. Alkyl amines की जो कैपेसिटी है वो थर्टी थाउजेंड मैट्रिक टन के आसपास देखने को मिल जाती है। balaji amines की अगर बात करें तो नौ हज़ार के आसपास का वो हम लोग को कैपेसिटी देखने को मिल जाता है। तो alkyl amines को थोड़ा ज़्यादा बेनिफिट मिलते हुए देखने को मिल जाएगा। उसी के साथ साथ अगर आप इनका साल भर का चार्ट पैटर्न देखो, दोनों बिल्कुल ऑलमोस्ट सेम चलेंगे। पाँच साल का चार्ट पैटर्न देखो बिल्कुल सेम चलेंगे, ठीक है। तो दोनों एक साथ ऊपर जाते नीचे आते, बिकॉज बिजनेस भी उन लोगों का ऑलमोस्ट सेम ही हम लोग को देखने को मिल जाता है। सिर्फ एक ही फर्क है कि alkyl amines balaji amines से हम लोग को थोड़ी बड़ी कंपनी देखने को यहाँ पे मिल जाती है कैपेसिटी वाइज एंड बाकी चीज़ों के हिसाब से भी। सो, अगर ओवरऑल अगर मैं फाइनल कंक्लूजन की बात करूँ तो जो है Taiwan में भूकंप देखने को मिला है, पूरे दुनिया का फोकस semiconductor के ऊपर है, बट semiconductor में एज सच हमें कोई बेनिफिट नहीं मिलेगा। इसका एक्सप्लेनेशन मैं ऑलरेडी फर्स्ट हाफ में दे चुका हूँ। अगर बेनिफिट किधर मिलेगा तो केमिकल सेक्टर में कहाँ पे मिलेगा वो भी मैंने आप लोगों को यहाँ पे बता दिया है। सो आशा करता हूँ दोस्तों वीडियो हेल्पफुल लगा होगा, कुछ नई चीज़ें सीखने को मिली होगी। तो चाहो तो वीडियो को थम्स अप दे सकते हो। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।